संभल के लोगों को इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो। संभल के लोगों को इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ।
राम राज्य का सपना दिखाने वाली योगी सरकार की कानून व्यवस्था क्या दोहरे मापदंड पर काम करती है? उत्तर प्रदेश के अंदर एक तरफ महिलाओं के साथ खुलेआम दुराचार अत्याचार हो रहे हैं, उसकी खैर खबर लेने वाला कोई नहीं है। एक तरफ वहीं संभल जैसी हिंसा हो जाती है, इस हिंसा को होने से पहले नहीं रोका जाता, लेकिन हिंसा होने के बाद यूपी पुलिस कितनी मुस्तैदी दिखाती है वो आप समझिए। किस तरीके से संभल हिंसा के अंदर मारे गए लोगों के परिवार से मिलने के लिए और उन हालातों का जायजा लेने के लिए सपा का एक डेलीगेशन संभल जाना जाता था, लेकिन उन्हें रोक दिया जाता है। सबसे पहले आप ये पूरी की पूरी यूपी की कानून व्यवस्था को समझने से पहले इन खबरों को देखें, जिसे सुनकर शायद आप में से कुछ लोगों की भी रूह कांप जाएगी कि आखिर में यूपी के अंदर ऐसी घटनाएं क्यों नहीं रुक रही हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर अभी हाल फिलहाल में एक महिला नर्स थी जो कि वो ड्यूटी पर जा रही थी, वहीं कुछ दरिंदों ने उसको सरेआम सड़क से घसीट कर वो खेतों में ले गए और उसके साथ दरिंदगी की, यहां तक कि जब उनका मन इस चीज से भी नहीं भरा तो महिला के निजी अंगों के अंदर लाल मिर्च डाल दी। सोच के भी, मतलब एक महिला होने के नाते, एक इंसान होने के नाते भी मैं ये सोच के भी मेरी रूह कांप रही है मैं, मैं कि कैसे ऐसे अपराध करने वालों के मन में जरा सा भी कानून व्यवस्था का डर नहीं है। और ऐसी खबरें कोई आम, आप समझ लीजिए, ऐसी खबरों को तो एक तरीके से सामान्य खबर बना दिया गया है। आप जब सुबह सुबह अखबार खोलते होंगे तो उन अखबारों के अंदर ऐसी आपको न जाने कितनी खबरें मिलती होंगी और एक सामान्य अखबार की तरह लोग उन खबरों को पढ़ते हैं और उन खबरों को पढ़ने के बाद पन्ना पलटकर या अखबार को फोल्ड करके आराम से साइड में रख दिया जाता है। लेकिन उस सरकार से कोई सवाल नहीं पूछा जाता जो ऐसे अपराधों को रोक पाने में नाकामयाब नजर आती है। एक तरफ उत्तर प्रदेश की पुलिस ऐसे अपराधों को या कहे ऐसे अपराधियों को रोकने से पहले दूर दूर तक नजर नहीं आती है। उत्तर प्रदेश की पुलिस का क्या यही खौफ है? उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था क्या यही है कि आए दिन हम ऐसी ऐसी खबरें सुनते रहें? कभी बनारस की खबर सामने आती है तो कभी आप सोचिए महिला नर्स के साथ खुलेआम दरिंदगी कर दी जाती है। वहीं संभल के अंदर हिंसा होने से पहले उत्तर प्रदेश की पुलिस इस हिंसा को नहीं रोक पाई, लेकिन जब लोगों की जान चली गई तो उसके बाद उत्तर प्रदेश की पुलिस किस तरीके से मुस्तैदी दिखा रही है कि देखिए वहां की कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए, शांति बनाए रखने के लिए अभी वहां पर कोई नहीं जाए, कोई व्यक्ति उस जगह पर ना जाए, साफ तौर पर उत्तर प्रदेश की पुलिस ने कह दिया। यहां तक कि जब समाजवादी पार्टी का एक डेलीगेशन वहां जाता है तो उन्हें रोक दिया जाता है। और इस बीच में देखिए आज कितनी खबरें जो है वो सामने आई।
ये खबर देखिए, संभल जा रही सपा के विधायक समेत दस नेताओं को हिरासत में लिया गया। इकरा हसन को पुलिस ने रोका। बरेली में सौ कार्यकर्ताओं को पकड़ा गया। दूसरी खबर, कार में बैठे नेता प्रतिपक्ष को पुलिस ने घर भेजा। सपा प्रदेश अध्यक्ष नजरबंद। संभल जाने के ऐलान के बाद पुलिस नेताओं के घर पहुंच गई। यहां तक कि नेता प्रतिपक्ष के तौर पर जो समाजवादी पार्टी के अंदर हैं माता प्रसाद पांडे, उनको उनके घर पर कि वो संभल हिंसा के आ, की जो जगह है वहां पर ना जा पाए, उसके लिए उनके घर को कितना चौबंद कर दिया जाता है, पुलिस फोर्स लगा दी जाती है। विजुअल्स आप खुद देखिए। दरअसल आज एक सपा के प्रतिनिधिमंडल को संभल जाने से रोका गया। यू पी विधानसभा में सपा नेता माता प्रसाद पांडे ने कहा कि सरकार अपनी गलतियों को छिपाने की कोशिश कर रही है। सपा ने नेता प्रतिपक्ष माता प्रसाद पांडे के नेतृत्व में पंद्रह सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल शनिवार को संभल आने की घोषणा की थी। शनिवार को लखनऊ के वृंदावन इलाके में सपा के विधायक माता प्रसाद पांडे के घर के बाहर जमकर ड्रामा हुआ और संभल जाने के लिए कार में बैठे, लेकिन उनके घर के बाहर तैनात पुलिस ने उन्हें रोक दिया। समाजवादी पार्टी ने दावा किया कि सपा प्रदेश अध्यक्ष श्यामलाल पाल, सपा सांसद रुचि वीरा और विधायक पिंकी यादव को भी संभल जाने से रोका गया। माता प्रसाद पांडे ने इस पूरे के पूरे मामले पर मीडिया को बताते हुए कहा, आज संभल हिंसा का सातवां दिन है। आज जिला प्रशासन ने सपा प्रतिनिधिमंडल को संभल जाने से रोक दिया है। डी एम की ओर से कोई लिखित सूचना नहीं आई, सिर्फ एक संदेश आया, सब लोग वहां जा रहे हैं, हमारे वहां जाने से क्या खतरा हो सकता है। सरकार अपनी गलतियों पर पर्दा डालने की कोशिश कर रही है, इसलिए हमें रोका जा रहा है। वहीं इस पूरे के पूरे मामले पर जब समाजवादी पार्टी के डेलीगेशन को संभल जाने से रोका गया तो अखिलेश यादव ने क्या कुछ कहा, जरा वो देखिए। अखिलेश यादव ने कहा, प्रतिबंध लगाना BJP सरकार के शासन प्रशासन और सरकारी प्रबंधन की नाकामी है। ऐसा प्रतिबंध अगर सरकार उन पर पहले ही लगा देती जिन्होंने दंगा फसाद करवाने का सपना देखा और उन्मादी नारे लगवाए, तो संभल में सौहार्द शांति का वातावरण नहीं बिगड़ता। BJP जैसे पूरी की पूरी कैबिनेट एक साथ बदले देते हैं, वैसे ही संभल में ऊपर से लेकर नीचे तक का पूरा प्रशासनिक मंडल निलंबित करके उन पर साजिशन लापरवाही का आरोप लगाते हुए सच्ची कार्रवाई करके बर्खास्त भी करना चाहिए और किसी की जान लेने का मुकदमा भी चलना चाहिए। BJP हार चुकी है। इस पूरी की पूरी हिंसा के अंदर समाजवादी पार्टी ने यह कहा कि जो लोग मारे गए हैं उनके परिवार वालों को समाजवादी पार्टी जो है पांच पांच लाख रुपए देगी। वहीं उन्होंने प्रदेश की सरकार से कहा है कि उन्हें पच्चीस पच्चीस लाख रुपए उन्हें देने चाहिए। देखिए, अब जिन लोगों के घर का कोई सदस्य चला गया है, उसे कितना भी आप पैसा दे देंगे तो इस चीज से उसकी वो भरपाई नहीं हो पाएगी। जो व्यक्ति गया है उसका दुख उस व्यक्ति के जाने का किसी भी परिवार को कम नहीं होगा, लेकिन एक आर्थिक तौर पर मदद करके कहीं ना कहीं उस परिवार के लिए ये अच्छी चीज होगी कि अगर वो व्यक्ति उस घर में कमाने वाला व्यक्ति ही था या फिर उस परिवार उस व्यक्ति के बदले उस वो पूरा परिवार चलता था उस व्यक्ति की बदौलत, तो कहीं ना कहीं आर्थिक सहायता उन्हें मदद करेगी। तो अब ऐसे में समाजवादी पार्टी ने तो ये कह दिया कि भैया हमने जो है पांच पांच लाख रुपए हम लोग देंगे, अब आप भी पच्चीस पच्चीस लाख रुपए दीजिए। अब योगी सरकार जो है वो क्या करती है, ये सबसे बड़ी चीज है। यहां तक कि पुलिस ने संभल के अंदर जाने वाले जो कई नेता थे, जो एक डेलीगेशन वहां संभल में जाकर देखना चाहता था, वहां के हालातों का जायजा लेना चाहता था, इस बीच में पुलिस ने सपा के दस दस नेताओं को हिरासत में ले लिया। यहां तक कि बरेली के अंदर तो सौ सौ कार्यकर्ताओं को सोचिए पकड़ना पड़ रहा है। अगर पुलिस इतनी मुस्तैदी जो है हिंसा को होने से पहले दिखाती तो शायद उन लोगों की जान बच जाती जो लोग इस हिंसा के अंदर मारे गए हैं। यहां तक कि इस हिंसा में मारे गए लोगों की संख्या पुलिस चार बता रही है और कुछ लोगों का कहना है कि नहीं, इस हिंसा के अंदर पांच पांच लोग मारे गए हैं। तो क्या अब ऐसे में उत्तर प्रदेश की जो सरकार है वो सच्चाई को छिपा रही है या फिर सच्चाई कुछ और है? वहीं इस पर मैं आपको बता दूं कि BJP के नेता, ये पूरी के पूरी आज जब ये कार्रवाई हुई तो इस पर एक BJP के नेता का भी बयान सामने आया है। BJP के प्रवक्ता मनीष शुक्ला ने अपने इस पूरे के पूरे मामले में अपनी प्रतिक्रिया दी और कहा, संभल में स्थिति संवेदनशील है और वहां निषेधाज्ञा लागू है। स्थानीय प्रशासन स्थिति का को सामान्य बनाने में लगा हुआ है। श्री माता प्रसाद पांडे जी और समाजवादी पार्टी को भी अपनी जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए और परिस्थिति के सामान्य होने का इंतजार करना चाहिए। सपा के नियत पर शक होता है क्योंकि उनके प्रतिनिधिमंडल में संभल की हिंसा को भड़काने का आरोपी स्थानीय सांसद जियाउर रहमान बर्क भी शामिल है। वहां जाकर वो क्या बयान देंगे? सपा ने प्रतिनिधिमंडल के संभल जाने पर भाजपा के प्रवक्ता ने ये बयान दिया। अब आप ये देखिए कि क्या ये जो माहौल बिगड़ा है ये किसकी बदौलत बिगड़ा है? सरकार आपकी है, पुलिस प्रशासन आपका है, तो इस हिंसा को रोका क्यों नहीं गया? और जब सपा अगर जा रही थी तो आपकी पुलिस फोर्स तो वहां पर खड़ी हुई थी, तो क्या वहां पर जाने से दिक्कत क्या थी? आखिर में ऐसी कौन सी मजबूरी थी कि अगर नेता, एक विपक्षी पार्टी के कुछ नेता वहां जाना चाहते हैं, उन लोगों से मिलना चाहते हैं, तो वो ऐसे क्या बड़ी चीज कर देंगे जिससे आपको लगता है कि हिंसा भड़क सकती है? इस अगर आपको हिंसा की इतनी ही परेशानी थी, हो सकती है, तो इस हिंसा को होने से पहले क्यों नहीं रोका गया? ये सबसे बड़ा सवाल है। बहरहाल ये पूरा का पूरा जो ये मामला है संभल की हिंसा का, ये अपने आप में आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं एक ऐसा मामला है जो बार बार होता नजर आ रहा है। सबसे बड़ी चीज अब आप ये देखिए कि संभल की हिंसा हो गई, ऐसी हिंसाओं को होने से पहले तो रोका नहीं जाता। कभी कोई मस्जिद की छत पर खड़े होकर झंडा फहरा देता है, कभी कोई किसी के घर के छत पे जाकर उनके उनके धर्म का झंडा हटा देता है, फिर उस वो व्यक्ति मारा जाता है। ऐसी घटनाएं आप देखिए उत्तर प्रदेश के अंदर एक सीरीज है पूरी कि एक के बाद एक, एक के बाद एक ऐसी घटनाएं सामने आ रही है और खासतौर पर धर्म से जुड़ी हुई घटनाएं क्यों। लेकिन ऐसी घटनाओं पर उत्तर प्रदेश की जो पुलिस है वो क्यों रोक नहीं पाती और ऐसी हिंसाओं के होने का इंतजार क्यों किया जाता है? और वहीं दूसरी तरफ महिलाओं पर, दलितों पर, शोषितों पर जो ये अत्याचार हो रहे हैं उनको रोक पाने में क्यों यूपी सरकार नाकामयाब सी नजर आती है? ऐसे अपराधियों के मन में वो खौफ क्यों नजर नहीं आता जो कि हर व्यक्ति के मन में होना चाहिए अपने प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर। बहरहाल आप लोग इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं? सपा के डेलीगेशन का वहां जाना और वहां उन्हें जाने से रोकना, इन सब चीजों को आप कैसे देखते हैं? वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश के अंदर महिलाओं के साथ जिस तरीके से दुराचार की खबरें सामने आती हैं उसे आप किस तरीके से देखते हैं? नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अब ऐसी जो भी खबरें होंगी आपको जरूर बताएंगे। जुड़े रहिए हमारी खबरों के साथ।